असलाम अलेकुम, आज कुट्टेम में हम आपके लिए बनाने जा रहे हैं गुलकंद मुख्वास मुख्वास अक्सर हम खाना खाने के बाद में खाते हैं वैसे तो मार्केट में आपको बहुत से मुख्वास मिल जाएंगे जो की प्रजर्वेटी होते हैं लेकिन हम तो अपने घर पर ही इसको बनाएंगे ताकि किसी भी मिलावाट से हम अपने आपको बच्चा सकें इसकी लिए हम लेंगे सौफ, गुलकंद जो हमने घर पर ही बनाया है और इसकी रेसेपी हमने अप्लोड भी कर देखी अपने चैनल पर सिल्वर बॉल्स, टूटी फ्रूटी, रंग बरंगी सौफ, रोस्टेट धन्या दाल, सिल्ली सुपारी, इलाइची पाउडर और पिपर मिंट अगर मुखवास की रेसेपी आपको पसन आए तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारा चैनल कुप टैन को जरूर सबस्क्राइब कीजिए सबसे पहले एक पैन में हम सौफ को थोड़ा रोस्ट कर लेंगे सौफ हमने रोस्ट कर ली है हलकी से इसका आरोमा आने तक अच्छी सी एक खुश्बू आ रही है इसको हम गैस पे से मठा लेंगे सौफ को हम ठंडा कर लेंगे रूम टेंप्रेचर पर लिया आएंगे इसको ठंडा करके सौफ को हमने ठंडा कर लिया है अब इसमें रोस्टेट धनिया डाल देंगे प्रूटी प्रूटी डाल देंगे रंग रंगी सौफ, सिल्वर बॉल्स और गुलकंद भी डाल देंगे गुलकंद डाल दिया है अभी लाइची पाउडर डाल देंगे और पिपर्मिंट को हम थोड़ा क्रश कर लेंगे पिपर्मिंट भी हमने डाल दी है और अब सिल्दी सुपाडी भी डाल देंगे सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे सबी चीजे हमने अच्छे से मिक्स कर दी है नीजिए गुलकंद मुखवास बनके तयार है आप जरूर ट्राइ कीजिए घर का बना हुआ गुलकंद है घर की ही हमने मुखवास तयार की है जो बिल्कुल हमारे हैल के लिए जरूरी है कोई मिलावाट इसमें नहीं है आप जरूर ट्राइ कीजिए नीजिए गुलकंद मुखवास बनके तयार है आप इसको एयर टाइट टिब में बन करके रख सकते हैं यह करीब सास से आर दिन अराम से चल जाता है अगर आपको हमारी रेसेपी पसनाए तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारा चैनल कुक टैंक को जब सब्सक्राइब कीजिए अल्ला आफिस